तो दोस्त आज की इस video में बात करेंगे government sector में background verification एक्चुअली में कैसे होता है और एग्जैक्टली क्या क्या चीज़ें चेक करते हैं background verification के प्रोसेस में और आपको क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं अगर आपने कुछ भी मिसयूज़ डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे लगाए हुए हैं या कुछ भी आप इलीगल करने जा रहे हो तो ये चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए। तो चलो आज की video में बात करते हैं कि government sector में background verification कैसे होता है। तो दोस्त मैं बता दूं background verification जो कि एक BGV कंपनीज होल्ड करती हैं अपने अपने क्लाइंट अपने अपने टेंडर लेके, वो चाहे एक मल्टीनेशनल कंपनी हो, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो government sector हो। तो प्राइवेट सेक्टर के लिए, मल्टीनेशनल कंपनीज के लिए मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, वो आप देख सकते हो। स्पेशली आज मैं बात करने वाला हूँ government सेक्टर्स के लिए। तो बेसिकली यहाँ पे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, आप कोई भी बड़े लेवल की जॉब ज्वाइन करते हो, जैसे कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो गया, एसएससी का हो गया, government टीचर का हो गया, या आईबी का हो गया, और भी कई सारी इंटेलिजेंस कंपनीज होती हैं, इंस्पेक्टर हो गए। तो इन सब लोगों का जो background verification है वो क्या क्या रिक्वायर होता है या क्या क्या वो चेक करते हैं। तो सबसे पहले होता है मेरे दोस्त बर्थ प्रूफ, आपकी डेट ऑफ बर्थ एग्जैक्टली क्या है, डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, एड्रेस प्रूफ हो गया आपका, एजुकेशन डॉक्यूमेंट हो गए आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं जैसे कि टेंथ ट्वेल्थ और आपने ग्रेजुएशन में क्या दिखाया है, बीएससी दिखाया, बीटेक दिखाया, एमटेक दिखाया, क्या आपने दिखाया है। अगर आपके पास मास्टर है तो आपने एमटेक दिखाया है, तो वो आपने क्या किया हुआ। तो बेसिकली ये डॉक्यूमेंट्स हो गए। एंड इसके बाद जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है क्रिमिनल बैकग्राउंड। क्रिमिनल बैकग्राउंड ज़रूर से चेक करते हैं background verification में। अगर government के सेक्टर में आप कदम रख रहे हो, अगर government sector में आप जा रहे हो तो आपकी क्रिमिनल हिस्ट्री 100% चेक होती है। वो एक बार को आपकी प्राइवेट सेक्टर में स्किप हो जाएगी, या एक बार आप प्राइवेट सेक्टर में उस चीज़ को जैसे तैसे आ, निकाल सकते हो, लेकिन जहाँ पे बात आती है government sector के लिए तो वहाँ पे क्रिमिनल रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छे से चेक करते हैं। इवन पर्सन्स को भेज के आपके पास में आपके एरिया के जो पुलिस स्टेशन होते हैं या जो थाने होते हैं वहाँ पे लोगों को भेज के उसके बाद फिर background verification कराते हैं, जो क्रिमिनल से रिकॉर्ड का होता है कि आपके ऊपर कोई केस तो नहीं है, आपके ऊपर कोई धारा लगी हुई तो नहीं है। तो वो सारी चीज़ें होती हैं government sector में मेन। एंड जो लास्ट आता है government certificate in your names, which कि जो government सर्टिफिकेट होते हैं, आपने जो भी सर्टिफिकेट government दिखाए हैं वो सारे रियल हैं कि नहीं है। आपका वो कोई भी डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट हो सकता है जो government ऑथराइज है, जो government से आपको मिला है, तो वो सारी चीज़ें चेक करते हैं। इसके बाद ही आपको कहीं जाके एक जॉब मिलती है government sector की, जो कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ एज कंपेयर टू कितनी भी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी हो और एक government sector की मैं बात करूँ यहाँ पे, चाहे वाईबी की जॉब हो एसएससी की जॉब हो, इंस्पेक्टर हो, आईएएस हो, पीसीएस हो, इन लेवल्स पे अगर जब आपका background verification होता है तो काफ़ी अच्छे से होता है और काफ़ी डीपली होता है। तो चांस ही नहीं है कि आप इससे कहीं भी बच पाओगे। बाकी आ, मैं मैं आपको अपने एंड से यही सजेस्ट करूँगा, अगर आप आ, आपका आपने एग्ज़ाम वगैरह क्रैक कर लिया है, सारी चीज़ें आपकी निकल गई हैं और आपका background verification हो रहा है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि कभी भी कोई इलीगली चीज़ें government sector को आप ना दें, ना उनको दिखाएं, ताकि आपकी जो मिली हुई जॉब है वो कहीं वापस ना हो जाए। तो ये था कुछ फंडा चेक करने का government sector का। आई होप आपको ये video अच्छा लगा होगा। video अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एंड video को लाइक करके ही जाना। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for coming here.